देखेगा। Which of the following is a communicable disease. चलेगा, क्वेश्चन सिंपल सा पूछा है आपसे कि फॉलोइंग डिजीज में से आपको पहचानना है कि communicable disease कौन सी है। क्या पूछा है? communicable disease कौन सी है? तो फटाफट से बताएगा। चार ऑप्शन आपके सामने है, चार ऑप्शन में से ढूंढना है कि communicable disease कौन सी है। और ये रिपीट हुआ क्वेश्चन है CHO के अंदर, एनएचएम की वैकेंसी के अंदर रिपीट हुआ क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा। चलेगा, पहला ऑप्शन यहां पर है, ए ऑप्शन है डायबिटीज, बी ऑप्शन है पर्टुसिस, सी ऑप्शन है हाइपरटेंशन और डी ऑप्शन है क्वाशियोरकर। चलेगा, आंसर आपको देना है। यहां पर आपको आंसर बताना है communicable disease कौन सी है। क्या पूछा है? communicable disease कौन सी है। और communicable disease से रिगार्डेड डेफिनेशन आपको क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि डेफिनेशन देकर भी आपसे पूछा जा सकता है ये क्या है। तो communicable disease वो डिजीज होती है जो कि पर्सन टू पर्सन क्या होती है, पर्सन टू पर्सन क्या होती है, ट्रांसमिट होती है। एक पर्सन से ट्रांसमिट हो जाती है दूसरे पर्सन में, चाहे वो डायरेक्ट कांटेक्ट से हो सकती है, चाहे वो इनडायरेक्ट कांटेक्ट से हो सकती है। और ट्रांसमिशन ऑफ इंफेक्शन से भी आपका 100% क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, तो याद रखिएगा। धीरे धीरे सारे टॉपिक्स अपन कवर कर लेंगे, बिल्कुल। चलेगा, इस क्वेश्चन की अगर अपन बात करें, इस क्वेश्चन की अगर अपन बात करें तो देखेगा एलिमिनेशन मेथड की मैंने कहा है एलिमिनेशन मेथड आप लगाइए। अगर क्वेश्चन समझ में आएगा तो ठीक है, नहीं आता है तो एलिमिनेशन मेथड लगाइए, इजीली सोल्व हो जाएगा। चलेगा, सबसे पहला ऑप्शन आप देखेगा डायबिटीज। डायबिटीज तो सर non-communicable disease के अंदर आती है, ncd के अंदर आती है। उसके अलावा हाइपरटेंशन भी ncd के अंदर आती है, और क्वाशियोरकर ये आपकी डेफिशिएंसी डिसऑर्डर के अंदर आती है। डेफिशिएंसी डिसऑर्डर पीईएम आपने पढ़ा होगा, प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन आपने पढ़ा होगा, ये इसके अंदर आती है। communicable disease की बात की गई है तो पर्टुसिस इसका करेक्ट आंसर होगा जी। क्या बचा? यहां पर डी बी ऑप्शन आपके सामने बचा है, तो यही आपका आंसर होगा। पर्टुसिस होता है, और पर्टुसिस को जनरली अपन हुपिंग कफ के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? हुपिंग कफ के नाम से जानते हैं। याद रखेगा, पर्टुसिस यहां पर करेक्ट आंसर होगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो गया आपका? पर्टुसिस होगा। बिल्कुल आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। तो सभी communicable disease और non-communicable disease के बारे में काफी बार मैंने आपको बता रखा है, काफी बार।